दोस्तों, jio financial service की बात करें तो स्टॉक आज लगभग फ्लैट ट्रेड करता हुआ इस समय दिखाई देगा और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि दोनों तरफ के ग्रुप इसमें सक्रिय है, चाहे जो इसमें तेज़ी करना चाहते हैं या फिर जो मंदी करना चाहते हैं। काफ़ी लोगों ने जम के निवेश भी किया है निचले लेवल से, उनको प्रॉफिट बुक करना है। लेकिन आप देख सकते हो कि इस लेवल पे भी खरीदारी जो हो रही है वो काफ़ी अच्छी हो रही है। और ये जो म्यूचुअल फंड है जो जम के खरीदारी के मार्च में, वो क्या इशारा करिए, बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड ने बहुत भारी निवेश किया है और कुछ म्यूचुअल फंड यहाँ से निकले भी है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। साथ में jio financial service ने इस बार तो रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा दिया, लेकिन क्वार्टर वन आने वाले इसमें और भी ज़बरदस्त हो सकता है क्योंकि बिजनेस अब धीरे-धीरे शुरू होने जा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या इस लेवल पे खरीदारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि अगर हम इसकी पेयर कंपनी से तुलना करें तो स्टॉक तो अभी भी बहुत सस्ता दिख रहा है। क्या दाव लगाए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले jio financial service के कारोबार की बात कर ले तो आज स्टॉक की शुरुआत बिल्कुल फ्लैट हुई। देख सकते हो कि जहाँ पे कल की क्लोजिंग थी बिल्कुल वहीं पर शुरुआत हुई, लेकिन वहाँ से काफ़ी अच्छी तेज़ी का वातावरण बना और उसने 387 का हाई बना दिया, काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई। लो है वो 380 का है, तो इसका मतलब यह है कि दिन में हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी भी देखी और स्टॉक के अंदर गिरावट भी हुई। तो क्लियरली आप समझ रहे हो कि दोनों तरफ का रुझान बना हुआ स्टॉक के अंदर। इस समय 382 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 0.079% की तेजी है, या यूँ कह सकते हैं कि लगभग फ्लैट ट्रेड कर रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 18 अप्रैल को स्टॉक 378 के आसपास था, जहाँ पे 4.6% की शानदार तेजी बनी। 19 अप्रैल को स्टॉक में हुई गिरावट, स्टॉक 2.2% की गिरावट के साथ 370 पर फिर से आ गया। लेकिन 22 अप्रैल को स्टॉक ने फिर दौड़ लगाई और स्टॉक 382 तक पहुंच गया 3.4% की तेजी के साथ। 23 अप्रैल को स्टॉक ने फिर अच्छी तेजी बताई, स्टॉक 387 तक पहुंच गया 1.4% की तेजी के साथ। लेकिन 24 अप्रैल को यानी कल स्टॉक में फिर गिरावट हुई, स्टॉक 381 तक आया 1.6% की गिरावट के साथ। तो कुल मिला के 380 के आसपास स्टॉक सेटल होने की कोशिश कर रहा है। वैसे जब से यह लिस्ट हुआ है 6 महीने में इसने 85% का अच्छा खासा रिटर्न दे दिया है। 206 तक गया था लो में, आप देख सकते हो। और 3 महीने का रिटर्न अगर आप देखें तो वो भी 60% के आसपास का, जो काफ़ी अच्छा है। पिछले एक महीने में 11% की तेज़ी बन चुकी है और 1 वीक में इसने 5.71% की तेज़ी बताई है। ओवरऑल देखें तो रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, jio financial service को certificate प्राप्त हुआ है। देख सकते हो कि शशिकला राव एंड कंपनी की तरफ से सेबी के रूल्स के तहत तो शशिकला राव एंड कंपनी की तरफ से कहा गया है कि हमने जो jio financial service और जो इनके रजिस्ट्रार है, जो इनके शेयर की जिम्मेदारी संभालते हैं, जो इनके आरटी एजेंट है, उनके बीच की जो सारी के सारी फॉर्मेलिटीज़ को हमने एग्जामिन किया है और सब कुछ ठीक तरीके से रहा है पूरे इस साल के दौरान। तो के फिन टेक्नोलॉजी इनके आरटी एजेंट है, जिनके पास डीमेट के जो शेयर है या फिर फिजिकल रूप से जो शेयर है उसकी सारी जिम्मेदारी उनके पास है, जिन्होंने बखूबी उसको निभाया और किसी प्रकार की कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं हुई। और इसीलिए हम इसको सर्टिफाइड कर रहे हैं और हम ये certificate पेश कर रहे हैं jio financial service को। तो jio financial service के certificate मिल चुका है शशिकला राव की तरफ से। सबसे बड़ी बात है कि इस बार काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा है, जबकि बिजनेस अभी शुरू हुआ, उसमें अभी तो समय लगेगा, लेकिन फिर भी आप देखें तो जो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट है उसमें सिक्स परसेंट की वृद्धि देखने को मिल रही है, जो 311 करोड़ तक पहुंच गया है। अब पिछले दिसंबर में ये 294 करोड़ के आसपास था। और यहाँ पे कंपनी का जो आप देखें तो जो रिवेन्यू भी लगातार बढ़ रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से। और अब कंपनी धीरे धीरे अपने बिजनेस शुरू करने जा रही है, जिसमें कंपनी अपनी फाइनेंस, इसके अलावा broking business, payment business, payment aggregator business और पेमेंट गेटवे बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं। बहुत सारे बिजनेस शुरू भी हो चुके हैं। अब जो लेटेस्ट अपडेट है कि यहाँ पे jio financial service जिन्होंने ब्लैक रॉक के साथ में पार्टनरशिप की है, एसेट मैनेजमेंट का बिजनेस शुरू करेंगे, जिसमें अब देखें तो इनका ब्रोकिंग का बिजनेस शुरू होगा, जिसके लिए इस बिजनेस के लिए भी इन्होंने अब देखें तो कमर कसी है। और साथ में इनका जो एसेट मैनेजमेंट का बिजनेस है, जिसके लिए अब यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, इसके लिए एक लीडरशिप तैयार कर रहे हैं। बहुत जल्द रिक्वायरमेंट है जो भी है उसके हिसाब से उनकी भर्ती की जाएगी। और इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप किया जा रहा है, यानी पूरे ऑफिस वगैरह सब बनने शुरू हो चुका है, यानी जल्द ही इनका जो बिजनेस है एसेट मैनेजमेंट का वो शुरू हो जाएगा। ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि मार्च के दरमियान बहुत सारे म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी किया। करीब 49 नए म्यूचुअल फंड ने jio financial service में निवेश किया है, लेकिन सामने 46 म्यूचुअल फंड यहाँ पे अपने शेयर बेच के निकले भी हैं, उन्होंने अपना प्रॉफिट बुक किया है। तो कुछ बड़े म्यूचुअल फंड जिन्होंने कम से कम बीस हज़ार करोड़ के ऊपर जो निवेश किया उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो जिसमें Nippon India small cap fund ने 45,749 करोड़ का भारी भरकम निवेश किया है। इसके अलावा S B I contra fund regular pay out ने यहाँ पे 26,776 करोड़ का निवेश किया है। इसके अलावा Aditya Birla Sun Life front line equity fund ने 26,877 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद में देखें तो S B I blue chip fund regular growth ने यहाँ पे 44,819 करोड़ का बड़ा निवेश किया है। एक्सिस ब्लू चिप फंड ने यहाँ पे 35,523 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Axis else tax saver fund ने यहाँ पे 35,473 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा H D F C top hundred fund growth ने 32,355 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद में Mirae asset large and mid cap fund ने 33,618 करोड़ का निवेश किया है। उसके बाद में Mirae asset else tax saver fund regular growth plan ने 21,475 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है।
उसके बाद ICICI Prudential equity debt fund ने thirty three thousand five hundred two crore का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential balance advantage fund ने fifty six thousand one hundred seventy four crore का भारी भरकम निवेश किया है। उसके बाद HDFC balance advantage fund growth ने seventy nine thousand eight hundred seventy five crore का बम्पर निवेश किया है। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि बहुत सारे म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी की है jio financial service में, जो इशारा कर रही है कि आने वाले समय jio financial service तूफानी तेजी के साथ आगे बढ़ सकता है। तो इंडिया के जो बड़े बड़े म्यूचुअल फंड है वो बहुत सारा निवेश कर रहे हैं और इसके पीछे वजह इनके बिजनेस। अब एक बार हम इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस को चेक कर लेते हैं, जिससे हमें यह जानने में आसानी हो जाएगी कि आने वाले समय स्टॉक में अगर गिरावट का माहौल बनता है तो स्टॉक कहाँ तक जा सकता है और इसमें अगर तेज़ी बन जाती है तो स्टॉक कहाँ तक जा सकता है। तो यहाँ से अगर गिरावट का माहौल बन जाता है तो जो पहला सपोर्ट है वो 377 का है, यानी 382 से स्टॉक गिरता है तो 377 पे इसको पहला सपोर्ट मिलेगा। ये सपोर्ट भी टूट गया तो सेकंड जो सपोर्ट है वो 372 के आसपास है। और आप देख सकते हो कि ये तीसरा सपोर्ट अगर टूट जाता है तो स्टॉक आपको सीधा 365 तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी बड़ी गिरावट में तीन सौ पैंसठ तक जाने की संभावना बन रही है। लेकिन सामने अगर पॉजिटिव माहौल बना तो 389 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस पार कर लिया इसने तो आपको स्टॉक सीधा 396 तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी स्टॉक 400 के आसपास पहुंच जाएगा। अब जो थर्ड रेजिस्टेंस है वो सीधा 401 का, यानी 400 को पार कर देगा। तो बिल्कुल तेज़ी बनी तो 400 के पार हो जाएगा और फिर इसके लिए 500 भी बहुत दूर नहीं होगा। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि इस समय jio financial service में खरीदारी कर ले, आने वाले समय ये आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.